हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का ये लेक्चर नंबर 22 है और इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोग लोड क्या होता है और लोड कितने प्रकार का होता है, ये सब के बारे में हम लोग दोस्तों डिस्कशन किए थे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। हम लोग आज चार न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, जिसमें से एक न्यूमेरिकल आपको भी बनाना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, आज का यह जो वीडियो है दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको लोड से रिलेटेड या फिर बीम से रिलेटेड न्यूमेरिकल सॉल्व करवाऊंगा कि कैसे किसी भी पॉइंट ए या फिर पॉइंट बी कैसे आप रिएक्शन फाइंड कर सकते हैं। किसी भी सपोर्ट का रिएक्शन फाइंड करने के लिए आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो without wasting of time let start today class. तो सबसे पहले दोस्तों हम लोगों को साइन कन्वेंशन के बारे में जानना पड़ेगा कि फोर्स के लिए कौन सा साइन रहेगा, पॉजिटिव है नेगेटिव है, क्या हम यूज करें, फिर मोमेंट के लिए हम क्या यूज करें, पॉजिटिव नेगेटिव। और उसके बाद दोस्तों हम पढ़ लेंगे स्पैम क्या होता है। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग साइन कन्वेंशन पढ़ने से पहले हम स्पैम पढ़ लेते क्या होता है। The distance between any two support is known as span. कहने का मतलब है दोस्तों, किसी भी दो सपोर्ट के जो बीच की जो दूरी होती है ना दोस्तों, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं स्पैम, एस पी ए एन। तो अब दोस्तों हम लोग साइन कन्वेंशन पढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, साइन कन्वेंशन आप दो तरह से ले सकते हैं। पहला दोस्तों होता है लेफ्ट टू राइट। अगर आप लेफ्ट टू राइट आप अगर लेते हैं, मतलब आप अगर लेफ्ट टू राइट अगर लेते हैं तो फोर फोर्स, मतलब फोर्स के लिए तब क्या होगा दोस्तों, तो जो ऊपर की ओर जो फोर्स लगता है, जो ऊपर की ओर की ओर डायरेक्शन की ओर जो फोर्स रहता है दोस्तों, उसको हम बोलते हैं कुछ पॉजिटिव, और नीचे की ओर वाला को बोलते हैं कुछ की दोस्तों नेगेटिव, ठीक है। और मोमेंट के लिए, मोमेंट के लिए दोस्तों अगर क्लॉकवाइज मोमेंट है तो हम प्लस ले लेंगे और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट है तो हम माइनस ले लेंगे। ये तो रहा दोस्तों लेफ्ट टू राइट के बाद। अब दोस्तों राइट टू लेफ्ट के बात रहा तो फोर्स के लिए क्या होगा दोस्तों, इसको अपोजिट कर देंगे, ये ऊपर की ओर था प्लस तो हम इसको ऊपर की ओर अब कर देंगे माइनस, और ये नीचे की ओर था माइनस तो हम इसे नीचे की ओर कर देंगे प्लस। मोमेंट में भी जस्ट अपोजिट हो जाएगा दोस्तों, क्लॉकवाइज था तो प्लस हो गया था, यहाँ में क्लॉकवाइज है तो माइनस कर देंगे, इसमें एंटी क्लॉकवाइज था तो माइनस था तो इसमें एंटी क्लॉकवाइज है तो प्लस कर देंगे। तो जनरली दोस्तों आज की हम जितनी भी न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे उसमें हम राइट टू लेफ्ट वाला ही लेके चलेंगे। आप दोस्तों ये भी लेके चल सकते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जनरली दोस्तों आसानी इसी में पड़ती है। तो आप भी दोस्तों इसी राइट टू लेफ्ट वाला को ही यूज करें, इसमें आपको आसानी पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग न्यूमेरिकल की ओर बढ़ते हैं।
तो सबसे पहला न्यूमेरिकल दोस्तों आपको यह बोल रहा है find the reaction at support, मतलब कि ये वाले जो फिगर है दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको दोस्तों ये, ये वाले में दोस्तों आपको निकालना है क्या, तो इसका आपको निकालना है रिएक्शन। देखिए दोस्तों ये वाले फिगर में, हम्म, देखिए दोस्तों ये वाले फिगर में आपको निकालना है आर ए पर कितना रिएक्शन लग रहा है और आर बी पर कितना रिएक्शन लग रहा है, उसको आपको फाइंड करना है। तो देखिए दोस्तों ए और बी ये एक प्रकार का जो बीम है दोस्तों, लम, ये लंबा ऐसा बीम है, ठीक है। और इसमें हम दो को सपोर्ट दी हुई है, ये पहला सपोर्ट है ए और ये दूसरा सपोर्ट है बी। और इस पर एक मेरा लोड लग रहा है, ये मेरा लोड लग रहा है, पॉइंट लोड है जो कि 10 किलो न्यूटन का है। और ए से सी तक का जो दूरी है दोस्तों वो 3 मीटर का है और सी से बी तक का जो दूरी है दोस्तों वो 1 मीटर का है। तो हम इससे टोटल जोड़ देंगे तो आ जाएगा हमारा दोस्तों कितना, 4 न्यूटन का। ठीक है दोस्तों, कुछ समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों बात रह गया कि अब हमको आर ए और आर बी बराबर निकालना है। तो हम जैसा बताए थे कि सबसे पहले क्या चलना पड़ेगा हम लोगों को, साइन कन्वेंशन के अनुसार चलना पड़ेगा। तो हम बताया दोस्तों कि प्रीवियस में कि जो ऊपर की ओर रहता है उसको हम, अ, माइनस लेते हैं और नीचे की ओर रहता है दोस्तों उसको हम प्लस लेते हैं, ठीक है। और क्लॉकवाइज मोमेंट रहता है तो प्लस माइनस लेते हैं और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट रहता है तो प्लस लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अब इस फिगर में आप चलिएगा दोस्तों, देखिए इस फिगर में in equilibrium condition, equilibrium condition में क्या होता है दोस्तों कि जितना भी जो फोर्स है वर्टिकली लगता है वो सब क्या होता है दोस्तों, तो वो सब होता है आपको जीरो। आप इक्विलिब्रियम कंडीशन में कोई बॉडी या कोई बीम, अ, कब हो सकता है, जब उसका जितना भी फोर्स हॉरिजॉन्टली वर्टिकली मोमेंट सब जीरो हो जाए तभी इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा दोस्तों। तो summation of, uh, vertically forces equal to zero होगा तभी इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा। तो यहाँ से हम दोस्तों लिख सकते हैं, अब जितना भी वर्टिकली फोर्स है, देखिए दोस्तों पहला फोर्स ये है, ये मेरा पहला फोर्स है, ए वाला पे लग रहा है, ये मेरा दूसरा फोर्स है, बी वाला पे लग रहा है, और यह पॉइंट लोड है, एक तरह से तीसरा फोर्स है जो कि, अ, सी पॉइंट पे लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अब हमको, अ, सारा का सारा को जीरो करना है। तो ठीक है दोस्तों, अब हम ए, ए पर जो पॉइंट लग रहा है मतलब आर ए, जो रिएक्शन ऑफ ए, मतलब रिएक्शन ऑफ ए, यहाँ पर देखिए दोस्तों यह किस वाले डायरेक्शन में लग रहा है, तो ऊपर की ओर। तो ऊपर की ओर लगता है दोस्तों, तो हम क्या बोलते हैं, ऊपर की ओर लगता है तो क्या लेना चाहिए हम लोगों को, माइनस। तो हम यहाँ आर ए जो है वो माइनस में ले लिया है कि नहीं दोस्तों, देखिए तो आर ए माइनस में लिए है। अब दोस्तों बोले थे कि जो नीचे की ओर लगता है उसको हम प्लस लेते हैं। तो ये जो पॉइंट लो लग रहा है दोस्तों वह किस डायरेक्शन में लग रहा है, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है तो ये 10 किलो न्यूटन क्या में हो जाएगा दोस्तों, तो वो प्लस में हो जाएगा। और अब बी, तो बी जो है रिएक्शन ऑफ बी, मतलब बी पॉइंट पर जो रिएक्शन लग रहा है वो किस वाला डायरेक्शन में है, तो अपवर्ड डायरेक्शन में है। तो अपवर्ड डायरेक्शन में होता है तो क्या लेना पड़ता है हम लोगों को, माइनस। तो यहाँ पे हम आर बी क्या ले लिए, माइनस। और यहाँ पर इक्विलिब्रियम कंडीशन से हमको पता है कि ये सब के बराबर में जीरो आएगा, तो यहाँ पर हम जीरो लिख दिए।
तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो R A plus R B बराबर क्या आ जाएगा दोस्तों, तो 10 किलो न्यूटन। ये मेरा इक्वेशन आ गया फर्स्ट। अब taking moment about point A, मतलब किसी पॉइंट ए के अनुसार हम एक मोमेंट लेते हैं, मतलब पॉइंट ए पर हम मोमेंट लेते हैं। तो summation of moment about point A भी क्या हो जाएगा दोस्तों, तो वह जीरो हो जाएगा। मोमेंट जीरो होगा, वर्टिकली फोर्स जीरो होता है ना दोस्तों, इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगा, तो यहाँ पर भी आपको जीरो हो गया। अब दोस्तों जो आर ए इंटू जो जीरो है, देखिए दोस्तों अब हमको मोमेंट निकालना है, तो ये इस फिगर में थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा दोस्तों, थोड़ा सा हम इसके पहले इरेज करते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए दोस्तों ये जो फिगर है, ये वाला जो फिगर है मेरा दोस्तों, इसमें को मोमेंट निकालना है पॉइंट ए से। तो पॉइंट ए से निकालना है दोस्तों। देखिए दोस्तों पहला जो मेरा आ, लग रहा है, मतलब ये, ये वाला फोर्स, ये वाला किस डायरेक्शन में दोस्तों, तो यहाँ पर आप अपवर्ड नहीं देखेंगे, अब देखेंगे इसको अगर हम और आगे बढ़ाएं, इसको हम ये वाले फोर्स को अगर हम और आगे बढ़ाएं तो ये कैसे मुड़ेगा, देखिए ऐसा है ना दोस्तों, तो ये ऐसा जाएगा, ऐसा जाएगा कि नहीं जाएगा दोस्तों, मैंने इस वाला डायरेक्शन में तो जाहिर सी बात है ऐसा ही जाएगा ना दोस्तों। तो ऐसा जाता है दोस्तों, तो वह ये कौन सा डायरेक्शन है दोस्तों, तो एंटी क्लॉकवाइज है कि नहीं, देखिए यहाँ से दोस्तों, इससे ध्यान से देखिएगा, एंटी क्लॉकवाइज है। तो एंटी क्लॉकवाइज होता है दोस्तों, तो हम क्या बोलते हैं कि एंटी क्लॉकवाइज हम पॉजिटिव लेते हैं। तो जो आर ए है, मतलब कि reaction of point A R A, तो आर ए हम क्या ले लिए यहाँ दोस्तों, ये हम पॉजिटिव में ले लिए। और इसको अगर हम गुना करेंगे जीरो, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर तो हमको खुद में ही कितना का ये मतलब बना रहा है, उसमें खुद में ही डिस्टेंस कितना है, तो जीरो है। तो इसलिए हम इसे दोस्तों यहाँ पर हम आर ए इंटू जीरो कर दिए हैं। अब दोस्तों ये जो 10 किलो न्यूटन का है, इसका देखिए ये किस डायरेक्शन में दोस्तों, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, ठीक है। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन को हम और इस थोड़ा सा और नीचे करें इसको, तो ये कैसा मुड़ेगा, ऐसा है मेरा पहले से, ठीक है, और इसको हम और थोड़ा सा नीचे खींचे तो ये ऐसा खींचा जाएगा कि नहीं दोस्तों, इस वाला डायरेक्शन में जाएगा, ऐसा जाएगा, ऐसे, तो ऐसे जाता है दोस्तों। तो हम इसको क्या बोलते हैं, या क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसा डायरेक्शन होता है, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या बोलते हैं दोस्तों, ये निगेटिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो 10 लिखे हैं, ये 10, ये हम क्या में लिखे हैं, निगेटिव में, ठीक है। और ये जो 10 होता है ना दोस्तों यहाँ से, और इसको हम जो हम जिस वाले पॉइंट के लिए मोमेंट लेते हैं उस पॉइंट का जितना भी जो डिस्टेंस होता है ना दोस्तों, उससे गुना करते हैं। तो देखिए दोस्तों हम पॉइंट ए पर मोमेंट लिए हैं और पॉइंट लोड जो लग रहा है वो सी पे लग रहा है, तो सी और ए के बीच का जो जितना भी डिस्टेंस है ना दोस्तों, उसको हम गुना कर देंगे ये 10 जो पॉइंट लोड है। तो देखिए दोस्तों हम यहाँ पर 10 से मेरा ये पॉइंट लोड था और इसको हम 3 से गुना कर दिए, जो कि मेरा ये डिस्टेंस था। अब दोस्तों आर बी, आर बी कहाँ से आया दोस्तों, देखिए अब आर बी, आर बी किस डायरेक्शन में दोस्तों, तो अपवर्ड डायरेक्शन में है। तो इसको भी अगर हम थोड़ा सा और ऊपर करें तो ये कैसे मुड़ जाएगा, ऐसा मुड़ेगा कि नहीं दोस्तों। तो ये भी दोस्तों कहने का मतलब ये भी क्या है, तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट है। तो एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट हर हमेशा क्या होता है दोस्तों, तो पॉजिटिव होता है। तो आर बी हम यहाँ पर भी पॉजिटिव में ले लिए। अब ये 4 कहाँ से आया दोस्तों, तो देखिए दोस्तों ये 4 आपको जो आर बी है, आर बी से हम डिस्टेंस ले लेते हैं टोटल, जहाँ तक, जहाँ से हम मोमेंट लेते हैं उस पॉइंट का हम दोस्तों डिस्टेंस ले लेते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक है वन मीटर और यहाँ से यहाँ तक है तीन मीटर, तो इसको हम टोटल कर देंगे तो कितना आएगा दोस्तों फोर मीटर। तो यहाँ से हम दोस्तों जनरली फोर मीटर का डिस्टेंस ले लेते हैं, यहाँ से मेरा फोर हो गया। और मोमेंट यहाँ पर हम जाने थे समेशन ऑफ मोमेंट किसी पॉइंट लेने पर जीरो आना चाहिए, तो यहाँ पर हम जीरो लिख दिए हैं। तो किसी भी संख्या में अगर जीरो से गुना करेंगे तो क्या आना चाहिए दोस्तों, तो जीरो आना चाहिए, ठीक है। और ये दस इंटू तीन हो गया तीस, और ये फोर आर बी तो फोर आर बी हो गया, यहाँ पर हो गया जीरो, तो फोर आर बी बराबर हो जाएगा तीस, तो आर बी बराबर हो जाएगा तीस बटे चार, तो यहाँ से आ जाएगा seven point five kilo newton. तो आर बी का वैल्यू आपको आ गया दोस्तों। और अब आर बी का जो दोस्तों वैल्यू आया है उसको हम इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे। तो R A plus R B बराबर था क्या है दोस्तों टेन, और R A plus R B का वैल्यू कितना है दोस्तों सेवन पॉइंट फाइव, और बराबर में कितना है दोस्तों टेन। तो आर ए का वैल्यू कितना आ जाएगा दोस्तों, तो दस माइनस सेवन पॉइंट फाइव तो आ जाएगा टू पॉइंट फाइव किलो न्यूटन। यह दोस्तों आपको आ गया आर ए का वैल्यू। तो आर ए और आर बी मतलब दोनों का वैल्यू आ गया है, कहने का मतलब कि जो पॉइंट ए पर जितना रिएक्शन लग रहा है वो निकल आया है मेरा, और पॉइंट बी पर जितना रिएक्शन लग रहा है वो निकल आया है मेरा। तो इस तरह से दोस्तों आपको न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है। एक और न्यूमेरिकल दोस्तों देखते हैं, इससे भी और इससे भी आपको और अच्छे से क्लियर होगा। कह रहा है कि दोस्तों एक सिंपली सपोर्टेड बीम है A B of span six metre carries a point load of three kilo newton and six kilo newton at a distance of two metre and four metre from the left end of A. Find the reaction of point A and B. मतलब कि इस प्रकार का फिगर है दोस्तों, और आपको इसमें निकालना है दोस्तों क्या, तो पॉइंट ए पर आ, कितना रिएक्शन लग रहा है और पॉइंट बी पर कितना रिएक्शन लग रहा है उसको आपको निकालना है। देखिए दोस्तों आपको इस प्रकार का यह फिगर है, ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, आपको इस प्रकार का यह फिगर है आपका। ये देखिए दोस्तों आपको इस प्रकार का यह फिगर है, इसमें आपको पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, ठीक है। इसमें आपको दो ठो ऊपर से लोड पड़ रहा है, एक, एक है मेरा थ्री किलो न्यूटन का और एक है मेरा सिक्स किलो न्यूटन का। और पॉइंट ए से जो डिस्टेंस है यहाँ पर दोस्तों हम सी इसको मान लेते हैं और यहाँ पर इसको हम डी मान लेते हैं, ठीक है दोस्तों। ए से जो सी का जो डिस्टेंस है दोस्तों वो दो मीटर है, और ए से डी का जो डिस्टेंस है दोस्तों वो फोर मीटर है, और ए से बी का टोटल का डिस्टेंस कितना है दोस्तों, तो सिक्स मीटर है। और अब हमको फाइंड करना है आर ए और आर बी का रिएक्शन, मतलब पॉइंट ए पे कितना रिएक्शन लग रहा है, पॉइंट बी पे कितना रिएक्शन लग रहा है। तो चलिए दोस्तों फाइंड करते हैं। बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों, इसमें आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग साइन कन्वेंशन से जानते हैं। तो साइन कन्वेंशन क्या बोलता है दोस्तों कि जो ऊपर रहता है वो माइनस होता है और जो नीचे रहता है वो प्लस लेते हैं, और जनरली जो क्लॉकवाइज रहता है उसको माइनस लेते हैं और एंटी क्लॉकवाइज को हम प्लस लेते हैं। आप दोस्तों इसको आप उल्टा भी लेके चल सकते हो, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं, बस जनरली आप ऐसा ही लेके चलिए जैसा हम लेके चल रहे हैं।
तो चलिए दोस्तों, अब इक्विलिब्रियम कंडीशन में जो भी बॉडी रहता है तो बट जो जितना भी फोर्सेस लग रहा है वर्टिकली वो क्या हो जाएगा दोस्तों, वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो अब आर ए, आर ए बराबर देखिए दोस्तों, जो आर ए है वो किस डायरेक्शन में है, तो ऊपर को लग रहा है, तो ऊपर को लगता है तो क्या बोले थे दोस्तों हम, तो माइनस होता है। यहाँ पर आर एम क्या ले लिए, माइनस में ले लिए, ठीक है। और ये अब थ्री किलोमीटर और सिक्स किलोमीटर किस वाला डायरेक्शन में लग रहा है, तो नीचे, तो नीचे की ओर लगता है तो क्या होता है दोस्तों, तो प्लस होता है। तो यहाँ पर हम थ्री भी प्लस में ले लिए, सिक्स भी प्लस में ले लिए, और आर बी, आर बी बराबर क्या है दोस्तों, तो आर बी ऊपर को लग रहा है, तो आर बी ऊपर को लगता है तो क्या हो जाएगा दोस्तों, माइनस। यहाँ से हम आर बी माइनस में ले लिया है, तो R A plus R B बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, नाइन। ये आपको हो गया इक्वेशन फर्स्ट। अब पॉइंट ए पर हम मोमेंट लेते हैं, मतलब पॉइंट ए से मोमेंट लेते हैं, तो summation of moment about point A बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, जीरो। तो यहाँ से दोस्तों हम अब आर ए, आर ए पहला पॉइंट है तो आर ए से पहले मोमेंट निकालते हैं। तो आर ए मतलब रिएक्शन, पॉइंट ए पर जितना रिएक्शन लग रहा है उसका पहले हम निकालते हैं। तो आर ए, तो आर ए हम प्लस में लिए, क्यों, क्योंकि देखिए दोस्तों ये ऊपर को लग रहा है, तो ये ऊपर को लग रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा और ऊपर खींचेंगे तो कैसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा कि नहीं दोस्तों। तो ऐसा बनता है दोस्तों, तो किस वाला डायरेक्शन में होता है, तो ये होता है आपको दोस्तों तो एंटी क्लॉकवाइज। तो एंटी क्लॉकवाइज होता है तो एंटी क्लॉकवाइज हम प्लस में लेते हैं, और खुद में ही यह कितना डिस्टेंस है दोस्तों, तो जीरो, तो हम यहाँ पर इसको जीरो ले लिए। अब दोस्तों यह बात रहा थ्री, थ्री जो है दोस्तों वो नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, और इसको और हम थोड़ा सा नीचे खींचेंगे तो ये ऐसा बन जाएगा, तो ये हो जाएगा आपको दोस्तों क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दोस्तों हम माइनस लेते हैं तो माइनस थ्री हो गया, और ये टू क्या हो गया दोस्तों, तो पॉइंट ए से मोमेंट ले रहे हैं तो पॉइंट ए से और पॉइंट सी तक का जो डिस्टेंस है दोस्तों वह दो मीटर है, तो यहाँ से हम इसको दो मीटर का डिस्टेंस ले लिए, तो थ्री इंटू टू ले लिए। अब माइनस में सिक्स, तो वैसा ही सेम कंडीशन दोस्तों, ये भी नीचे की ओर लग रहा है, तो यानी ये भी क्लॉकवाइज लग रहा है। तो यह क्लॉकवाइज लग रहा है दोस्तों, तो यहाँ से मतलब पॉइंट ए से पॉइंट डी तक का जो दोस्तों डिस्टेंस है वो ले लेंगे, तो यह फोर है, तो हम सिक्स इंटू फोर ले लिया है। और आर बी, आर बी ऊपर को लग रहा है तो यह कुछ में लग रहा है दोस्तों, तो ये आपको एंटी क्लॉकवाइज में लग रहा है, तो इसे हम प्लस ले लेंगे। तो आर बी और इसका टोटल डिस्टेंस ले लेंगे तो ये हो जाएगा मेरा सिक्स, जैसे R B into six equal to zero. तो यहाँ से सॉल्व करेंगे तो सिक्स आर बी बराबर आ जाएगा थर्टी, और यहाँ से आर बी बराबर आ जाएगा फाइव। तो आर बी का वैल्यू आ जाएगा फाइव, और आर बी का हम वैल्यू अगर हम इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे तो मेरा आर ए का वैल्यू आ जाएगा फोर। तो यहाँ से दोस्तों आपको आर ए और आर बी का वैल्यू दोनों आ गया है। ये आपका सेकंड प्रश्न है दोस्तों, ये भी बहुत ही आसान प्रश्न था। एक और प्रश्न लेते हैं दोस्तों, उससे भी आपको और अच्छे से क्लियर होगा। तो जनरली दोस्तों इसमें आपको एक फिगर दिया हुआ है और इस फिगर में आपको पॉइंट ए है और पॉइंट बी है। इसी में भी दोस्तों आपको पॉइंट ए पर कितना रिएक्शन लग रहा है और पॉइंट बी पर कितना रिएक्शन लग रहा है, ये दोनों को फाइंड करना है। और इसमें दोस्तों आपको दो सपोर्ट मिल रहा है, एक पहला दस किलोन्यूटन का और दूसरा है बीस किलोन्यूटन का। ये दो लोड है और नीचे से दो सपोर्ट मिल रहा है, पॉइंट ए एक पॉइंट बी पर। तो साइन कन्वेंशन के अनुसार हम लोग जानते हैं कि ऊपर रहता है तो माइनस लेते हैं, नीचे रहता है तो प्लस लेते हैं।
क्लॉकवाइज रहता है तो माइनस लेते हैं, एंटी क्लॉकवाइज रहता है तो प्लस लेते हैं। तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में सेम स्टेप वही है दोस्तों, पहला हम इसको जीरो कर देंगे। तो यहाँ से दोस्तों माइनस आ रहे तो क्यों माइनस माइनस आ रहे क्यों लिए है, क्योंकि ये ऊपर क्यों लग रहा है, तो ऊपर क्यों लग रहा है तो माइनस लेते हैं, तो यहाँ से माइनस ले लिए। और ये 10 और 20 ये नीचे की ओर लग रहा है तो नीचे की ओर आता है तो प्लस लेते हैं, तो यहाँ से प्लस ले लिया। और आर बी ऊपर क्यों लग रहा है, आर बी तो ऊपर की ओर आता है आर बी तो हम माइनस लेते हैं, यहाँ से माइनस ले लिया। यहाँ से R B R A plus R B बराबर हो जाएगा मेरा तीस। यहाँ से ये वाला उसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मेरा R A plus R B बराबर हो जाएगा तीस। ये मान लेते हैं हम पहला इक्वेशन। अब दोस्तों सेम स्टेप वही है कि हम इसको पहले मोमेंट लेते हैं, तो पहले मोमेंट हम पॉइंट ए के पॉइंट ए पर मोमेंट ले लिए तो summation of moment about point A बराबर हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से भी R A R A R A हम प्लस में लिए, क्यों, क्योंकि आर ए जो है वो आ, किस वाले, इसको हम अगर ऐसा है तो इसको हम ऊपर की ओर और घुमा देंगे तो ये ऐसा बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा दोस्तों, तो ये कोचिंग हो जाएगा दोस्तों। तो एंटी क्लॉकवाइज में है तो एंटी क्लॉकवाइज में है तो हम प्लस लेते हैं, और ये खुद में कितना डिस्टेंस बनाएगा दोस्तों, तो जीरो, तो हम यहाँ पे इसको जीरो ले लिए। अब दोस्तों ये दस है और बीस है, ये किस वाले डायरेक्शन में दोस्तों, तो ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होता है तो हम क्या बोलते हैं दोस्तों, तो माइनस लेते हैं। तो यहाँ पर हम दस और जो बीस है, ये बीस है और ये दस है, हम इसको माइनस में ले लिए। और डिस्टेंस वही दोस्तों, यहाँ से यहाँ तक तीन है और ये बीस है तो यहाँ से यहाँ तक चार है और ये भी तीन है, तो चार और तीन हम बोले थे पॉइंट ए तक का डिस्टेंस लेते हैं ना दोस्तों, तो यह तो पॉइंट सी तक का ही डिस्टेंस है ना, यहाँ पर सी लिखा नहीं था दोस्तों, यहाँ पर लिख लेते हैं अभी तक, ये पॉइंट डी है दोस्तों। तो ये तो पॉइंट सी तक का ही ना दोस्तों डिस्टेंस है चार, तो हम बोले थे कि पॉइंट ए तक का डिस्टेंस लेते हैं, मतलब जिस जिस पॉइंट से मोमेंट लिए उस पॉइंट तक का हम डिस्टेंस लेते हैं। तो ये चार हो गया, तीन हो गया, चार तीन सात हो गया, तो यहाँ से हम इसको सात लिख दिया है। और अब आर बी, आर बी बराबर हो जाएगा दोस्तों क्या, तो आर बी बराबर हो जाएगा आपको ई वाला, तो ई हो जाएगा दोस्तों आपको किस वाला डायरेक्शन में, तो ये हो गया आपको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होता है तो हम प्लस लेते हैं, और यहाँ सिक्स, ये टोटल कितना डिस्टेंस है दोस्तों, हाँ यहाँ पर है, ये टोटल कितना डिस्टेंस है दोस्तों, तो ये बारह मीटर दोस्तों डिस्टेंस है, तो यहाँ पर हम इसको बारह लिख लिए। आर बी बराबर कितना है, आर बी इंटू बारह, और टोटल को हम इक्वेशन को सॉल्व, ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा दोस्तों, तो जीरो हो जाएगा, और यहाँ से दस इंटू तीन की तो तीस आ जाएगा, और ये हो जाएगा सात, और यहाँ पर हम इंटू करेंगे ट्वेंटी को, यहाँ पर वन फोर्टी आ जाएगा, और यहाँ से ट्वेल्व आर बी बराबर हो जाएगा जीरो, और यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ट्वेल्व आर बी बराबर हो जाएगा एक सौ सत्तर, तो आर बी बराबर हो जाएगा वन पॉइंट सॉरी दोस्तों fourteen point one six kilo newton. ये दोस्तों आपको आ गया आर बी का वैल्यू। अब आर बी का जो वैल्यू होता है दोस्तों उसे हम पुट कर देंगे इक्वेशन फर्स्ट में, यहाँ से हमको आर ए का वैल्यू आ जाएगा जो कि है पंद्रह point eight four kilo newton. ये मेरा दोस्तों आ गया आर ए का वैल्यू। इस तरह से दोस्तों आपको न्यूमेरिकल को सॉल्व करना है, और ये बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए। इसमें आपको दोस्तों कोई किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों एक क्वेश्चन है ये वाला, ये है दोस्तों हम आपके लिए छोड़ जाता हूँ, इसे दोस्तों आप लोग सॉल्व करिएगा और इसका जितना भी आंसर होगा आप मुझे बताइएगा। तो चलिए तो चलिए दोस्तों इस वाले वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में। अगर ये वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना भूलें, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वाले क्लास में, तब तक देखते रहिए इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।